आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
How does an excess of tryptophan cause switching off of the tryptophan operon? जब एक्सेस में tryptophan प्रेजेंट होता है, tryptophan क्या होता है? ये होता है एक अमीनो एसिड। तो हमसे पूछा जब एक्सेस में प्रेजेंट होता है ये tryptophan तो स्विच ऑफ कैसे हो जाता है tryptophan operon? Tryptophan operon को हम टी आर पी operon भी बोलते हैं। अब ओपेरॉन्स क्या होते हैं? ओपेरॉन्स होते हैं जीन्स के सेट, ऐसे जीन्स के सेट जिनमें एक प्रमोटर प्रेजेंट होता है, जिनके स्टार्टिंग में एक प्रमोटर रीजन प्रेजेंट होता है एंड एक ऑपरेटर रीजन भी प्रेजेंट होता है। यानी एक प्रमोटर रीजन भी प्रेजेंट होता है, एक ऑपरेटर रीजन भी होता है प्रेजेंट। इनकी इन जीन से जब एमआरएनए बनना होता है, इनका जब ट्रांसलेशन एंड ट्रांसक्रिप्शन बनना करना होता है, जब प्रोटीन सिंथेसिस होता है, तो इस इसके जीन एक्सप्रेशन को कंट्रोल करने के लिए एक प्रमोटर एंड एक ऑपरेटर रहता है। तो इस पूरे के पूरे यूनिट को हम क्या बोलते हैं? ऐसे सेट ऑफ जीन्स जिसमें प्रमोटर एंड ऑपरेटर प्रेजेंट हो जीन के एक्सप्रेशन को कंट्रोल करने के लिए, इसको बोला जाता है operon. तो यहाँ पे टीआरपी operon की बात की गई है। अब operon में जो प्रमोटर रीजन होता है, प्रमोटर रीजन वो रीजन होता है जिससे आकर के जिससे आकर के आरएनए पॉलीमरेज अटैच करता है। आरएनए पॉलीमरेज क्या होता है? ये वो एंजाइम होता है जिसके थ्रू ट्रांसक्रिप्शन होता है, जिसके थ्रू ट्रांसक्रिप्शन होता है, ये वो एंजाइम होता है। एंड ऑपरेटर रीजन वो रीजन होता है जिससे आकर के अटैच होता है, जिससे आकर के एक रिप्रेसर होता है, वो अटैच होता है। अब रिप्रेसर क्या होता है कि अगर सपोज सेल को ज़रूरत ही नहीं है ट्रांसक्रिप्शन करवाने की, सेल को किसी एक पर्टिकुलर प्रोटीन की ज़रूरत ही नहीं है, किसी अमीनो एसिड की ज़रूरत ही नहीं है, तो फिर ये फालतू में अपनी एनर्जी यूज़ करके ट्रांसक्रिप्शन ट्रांसलेशन क्यों करे? तो इसलिए ऑपरेटर रीजन को ब्लॉक कर दिया जाता है with the help of repressor. तो रिप्रेसर का काम होता है ब्लॉक करना किसे? प्रोटीन के सिंथेसिस को, प्रोटीन के सिंथेसिस को। प्रोटीन के सिंथेसिस का मतलब ये नहीं कि ये केवल ट्रांसलेशन को ब्लॉक करता है, ट्रांसक्रिप्शन को भी ब्लॉक कर देता है। तो this was all about operon. अब यहाँ पे हमें देखने को मिल रहा है कि जब भी सेल के अंदर जो सेल होता है, जब भी उस पर ये जो tryptophan होता है अमीनो एसिड, ये एक basic अमीनो एसिड होता है। मतलब जो भी ऑर्गेनिज्म होता है उसको चाहिए होता है ये amino acid for its development. Amino acid क्या होता है? प्रोटीन की यूनिट होते हैं, तो ये चाहिए होता है basic डेवलपमेंट के लिए। तो जो बैक्टीरिया होता है या जो भी ऑर्गेनिज्म होता है उसके पास दो तरीके होते हैं tryptophan बनाने के। एक तो तरीका होता है कि वो अपने जीन्स के थ्रू बना ले, एक तरीका होता है कि उसके एनवायरनमेंट के अंदर प्रेजेंट हो। ठीक है, जैसे फॉर एग्जाम्पल हमारे पास तरीका है कि हम खुद अपना गेहूँ उगाए, खुद अपने गेहूँ से पीस करके उससे आटा निकालें, या हमारे पास दूसरा तरीका होता है कि जो घर में आटा पड़ा है उससे डायरेक्टली रोटी बना ले। तो यही चीज़ होती है कि या तो जीन्स जो होते हैं अपने जीन्स यूज़ करके उनको हार्वेस्ट करके ट्रिप्टो वो ट्रांसक्रिप्शन ट्रांसलेशन करवा करके ये बनाए tryptophan, या फिर एनवायरनमेंट में पहले से tryptophan प्रेजेंट है तो उसी को यूज़ कर ले। तो जब एनवायरनमेंट में पहले से प्रेजेंट होता है tryptophan तो एक रिप्रेसर आकर के रिप्रेसर आकर के ऑपरेटर पे अटैच हो जाता है और बताता है कि तुम्हें ट्रांसक्रिप्शन ट्रांसलेशन करने की ज़रूरत ही नहीं है, पहले से tryptophan एनवायरनमेंट में प्रेजेंट है, हम वहाँ से यूज़ कर लेंगे। बट जैसे ही tryptophan जो होता है एनवायरनमेंट में नहीं प्रेजेंट होता एंड क्या होता है कि सेल को चाहिए होता है, जीन्स सेल को चाहिए होता है tryptophan, तो क्या होता है कि ये जो रिप्रेसर होता है ये यहाँ से हट जाता है, हट जाता है तो प्रमोटर रीजन से बाइंड करता है जो ये आरएनए पॉलीमरेज, वो ऑपरेटर रीजन से होते होते आगे जो होता है tryptophan को बना देता है, tryptophan को बना देता है। तो इसी इसी के थ्रू जो होता है एक्सेस ऑफ जो tryptophan होता है उसकी वजह से स्विच ऑफ इसलिए हो जाता है क्योंकि जो सेल होती है उसको पता चल जाता है कि अरे एनवायरनमेंट में इतना सारा tryptophan पहले से प्रेजेंट है तो फिर हम सेल में जो जीन्स है उनके थ्रू क्यों बनाएं, राइट, क्योंकि उससे एनर्जी खर्च होती है बहुत ज़्यादा सेल की। तो इसलिए जब एक्सेस में प्रेजेंट होता है tryptophan तो स्विच ऑफ हो जाता है टीआरपी operon.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।